नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक माह की ग्यारहवीं तिथि को एकादशी के नाम से जाना जाता है। एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने का विधान है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अप्रैल 2023 में एकादशी कब है, दिन व दिनांक क्या रहेंगी और एकादशी की तिथि क्या रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी एकादशी व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अप्रैल 2023 की पहली एकादशी कामदा एकादशी 1 अप्रैल 2023 दिन शनिवार को है। चैत्र शुक्ल एकादशी तिथि का आरंभ होगा 31 मार्च की रात एक बजकर अट्ठावन मिनट पर, समाप्ति होगी 2 अप्रैल की सुबह चार बजकर उन्नीस मिनट पर। हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र माह के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को कामदा एकादशी के नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि कामदा एकादशी का व्रत रखने से हजारों वर्ष की तपस्या के समान फलों की प्राप्ति होती है। अप्रैल 2023 की दूसरी एकादशी वरुथिनी एकादशी 16 अप्रैल 2023 दिन रविवार को है। वैशाख कृष्ण एकादशी तिथि का आरंभ होगा 15 अप्रैल की रात आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर और समाप्ति होगी 16 अप्रैल की शाम छह बजकर चौदह मिनट पर। हिंदू पंचांग के अनुसार वैशाख माह के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को वरुथिनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि वरुथिनी एकादशी का व्रत करने से सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।